Hello friends, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं शिवम कुमार और आप देख रहे हैं BSA Tricky Classes. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके लिए जीके के टॉप 50 क्वेश्चंस लेके आए हैं। और दोस्तों ये क्वेश्चंस आपके जो है UPSSSC का जो एग्जाम होना है FOREST GAURD का, साथ ही साथ पीईटी एग्जाम, यूपीएसआई एग्जाम के लिए भी ये अति महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप लोग वीडियो को शेयर कर दिया करिए ताकि इसका बेनिफिट और भी लोगों को मिले, क्योंकि यही एक सपोर्ट है जो कि हम आपका चाहते हैं। चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं वीडियो को और आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे, पसंद आए तो बस लाइक कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स आपका पहला क्वेश्चन है कि राज्य स्तरीय, दोस्तों ध्यान से देखिएगा इसमें बात हुई है राज्य स्तरीय यानी कि स्टेट लेवल की, ठीक है ना। तो राज्य स्तरीय मानव विकास रिपोर्ट जारी करने वाला प्रथम राज्य है केरल, राजस्थान, मध्य प्रदेश या उत्तर प्रदेश। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर थ्री यानी कि मध्य प्रदेश। तो फ्रेंड्स राज्य स्तरीय मानव विकास रिपोर्ट जारी करने वाला प्रथम राज्य है मध्य प्रदेश यानी कि एमपी, ठीक है दोस्तों। चलिए my dear friends आपका अगला क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी कि यूएनडीपी, इसका फुल फॉर्म होता है यूनाइटेड नेशनल डेवलपमेंट प्रोग्राम, ठीक है ना। तो यूएनडीपी की मानव विकास रिपोर्ट की तर्ज पर भारत की पहली मानव विकास रिपोर्ट कब जारी किया गया, बताइए। दोस्तों यूएनडीपी के आधार पर पहली मानव विकास रिपोर्ट को कब जारी किया गया था? आपके ऑप्शंस आपके सामने हैं और बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो वेरी गुड फ्रेंड्स, तो इसे जारी किया गया था वर्ष 2002 में और माह कौन सा था, तो अप्रैल, तो अप्रैल 2002 में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number three. Clear friends. चलिए फ्रेंड्स अभी हमने बात की है कि इसको जो है जारी कब किया गया था और इसी से ही संबंधित एक अगला प्रश्न है कि यूएनडीपी की मानव विकास रिपोर्ट में भारत को किस श्रेणी में रखा गया। Very good question. तो फ्रेंड्स ये आपके ऑप्शंस हैं और बताइए कि जो है भारत को किस श्रेणी में रखा गया। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर दो यानी कि मध्य मानव विकास श्रेणी, ठीक है ना। तो मध्य मानव विकास श्रेणी में रखा गया था भारत को। Option number second is the right answer of this question. Clear friends. चलिए मेरे प्यारे दोस्तों आपका अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा मानव विकास सूचकांक का माप नहीं है? तो जीवन प्रत्याशा, लिंग अनुपात, साक्षरता दर या सकल नामांकन। तो बताइए फ्रेंड्स कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा।
तो वेरी गुड फ्रेंड्स, और इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर सेकंड यानी कि लिंग अनुपात, ठीक है ना, तो ये जो है मानव विकास सूचकांक का जो है माप नहीं है। दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number second. Next question my dear friends, आपका अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक असमानता हटाने का उपाय नहीं है। दोस्तों बहुत अच्छे क्वेश्चन हम आपके लिए लेके आते हैं, तो वीडियो के लिए एक लाइक और एक शेयर तो बनता है फ्रेंड्स। बताइए दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। वेरी गुड फ्रेंड्स, और इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है आपका ऑप्शन नंबर सेकंड यानी कि अर्थव्यवस्था के उदारीकरण, ठीक है ना, तो ये जो है असमानता हटाने का उपाय नहीं है। तो दोस्तों मेरे प्यारे भाइयों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number second. Clear friends, चलिए my dear friends, आपका अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र भारत के सकल घरेलू उत्पाद को सर्वाधिक योग्यता सॉरी योगदान देता है। तो फ्रेंड्स कौन सा क्षेत्र जीडीपी को जो है सबसे ज़्यादा योगदान कंट्रीब्यूशन देता है? आपके ऑप्शन है प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र, तृतीयक क्षेत्र या सभी बराबर। तो वेरी गुड फ्रेंड्स, और आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर थ्री यानी कि तृतीयक क्षेत्र, ठीक है। तो कौन से होते हैं? तो ये होते हैं तृतीयक क्षेत्र। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, आप लोग जो है इन क्वेश्चंस को जो आपके ग्रुप हैं, आपका आपके व्हाट्सएप में या कहीं टेलीग्राम में कोई भी ग्रुप है जिसमें कि यूपीएसआई और लेखपाल जैसी परीक्षाओं की तैयारी होती है, तो आप उनमें भी हमारी वीडियो शेयर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स उनके लिए भी ये बहुत हेल्पफुल है। अगर आपके फैमिली मेम्बर में भी कोई तैयारी करता है तो उसको ज़रूर सजेस्ट कीजिए। डियर फ्रेंड्स, आपका अगला क्वेश्चन है कि मूल्यह्रास किसके बराबर होता है? तो सकल राष्ट्रीय उत्पाद माइनस निबल राष्ट्रीय उत्पाद, या निबल राष्ट्रीय उत्पाद माइनस सकल राष्ट्रीय उत्पाद, या सकल राष्ट्रीय उत्पाद माइनस व्यक्तित्व आय। ये दोस्तों आपका अगला ऑप्शन है व्यक्तित्व आय माइनस व्यक्तित्व कर। तो बताइए फ्रेंड्स कि मूल्यह्रास किसके बराबर होता है? तो वेरी गुड फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर फर्स्ट यानी कि सकल राष्ट्रीय उत्पाद माइनस निबल राष्ट्रीय उत्पाद, तो ये होता है मूल्यह्रास के बराबर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन अक्सर आते हैं, ठीक है। तो जो फार्मूलाज होते हैं उनको भी आप याद कर लीजिए, ठीक है ना। तो अक्सर क्वेश्चन पूछते हैं आपसे, शायद ऐसे पूछ देगा कि सकल मूल्यह्रास किसके बराबर, जैसे मान लो इसमें पूछा गया है कि सकल सॉरी मूल्यह्रास किसके बराबर होता है, आपसे ऐसे पूछ देगा कि सकल घरेलू उत्पाद को निकालने के लिए हमें क्या करना चाहिए। तो इस टाइप के क्वेश्चन भी अक्सर आते हैं, ठीक है ना। तो इन लेवल को भी आप मेंटेन करके रखिए और हम आपकी तैयारी करवाएंगे, ठीक है। चलिए डियर फ्रेंड्स, आपका अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी राष्ट्रीय आय के मापन की विधि नहीं है? तो मूल्यवर्धित विधि, आय विधि, निवेश विधि या व्यय विधि। तो बताइए फ्रेंड्स कि कौन सी राष्ट्रीय आय के मापन की विधि नहीं है? तो वेरी गुड फ्रेंड्स, और इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर थ्री यानी कि निवेश विधि, तो बिल्कुल सही आंसर है आपका। तो निवेश विधि राष्ट्रीय आय के मापन की विधि नहीं होती है, लेकिन इसके अलावा जो तीन विधियां हैं ये आप याद कर लीजिए। इसमें पूछा है कि कौन सी विधि नहीं है, और शायद आपसे अगले क्वेश्चन में पूछ दे आपके एग्जाम में कि कौन सी विधि है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को, सॉरी, इस ऑप्शन को आप याद रखेंगे कि निवेश विधि नहीं होती है, लेकिन ये तीनों होती हैं। तो ऐसे में अगर तीन में से आपको कोई भी ऑप्शन मिल जाए तो आप उसको टिक कर सकते हैं। क्लियर फ्रेंड्स, चलिए तो अब हम देखते हैं अगला क्वेश्चन। दोस्तों आपका अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी राष्ट्रीय आय आकलन की पद्धति नहीं है? तो बताइए कि अब आपको बताना है कि कौन सी जो है राष्ट्रीय आय आकलन की पद्धति नहीं है। ये आपके ऑप्शन हैं, बताइए फ्रेंड्स। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर थ्री यानी कि मैट्रिक्स, तो ये कौन सी पद्धति नहीं होती है? तो जो मैट्रिक्स पद्धति होती है ये आकलन की पद्धति नहीं होती है। तो ऐसे में आपका राइट आंसर हो जाएगा option number three. Clear friends, चलिए ये देखिए दोस्तों, जैसा कि मैंने अभी आपको अवेयर किया था कि इस टाइप के क्वेश्चन भी पूछ सकता है, और देखिए सेम क्वेश्चन आ गया। दोस्तों इसीलिए आपको बताते हैं कि आप लोग भरोसा बनाए रखिए और हम आपके लिए बेस्ट से बेस्ट क्वेश्चंस लेके आएंगे। तो डियर फ्रेंड्स, आपका अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय आय निकालने के लिए एनएनपी में से किसे घटाया जाता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन। और दोस्तों बताइए कि राष्ट्रीय आय निकालने के लिए एनएनपी में से किसको घटाएंगे? तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर फर्स्ट यानी कि अप्रत्यक्ष कर, तो हम किसको घटाएंगे? तो अप्रत्यक्ष कर को घटा देंगे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number first. Clear friends, चलिए ये देखिए फ्रेंड्स कितने जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके सामने आ रहे हैं। ये जो है अर्थव्यवस्था से संबंधित क्वेश्चन होते हैं और यूपीएसआई में अक्सर क्वेश्चन इस टाइप के आते हैं, तो मैं आपको बार बार बोलता हूँ कि प्लीज़ आप उनको भी हमारी ये वीडियो सजेस्ट कीजिए। तो आपका अगला क्वेश्चन है कि जीएनपी से एनएनपी निकालने के लिए किसको घटाया जाता है? तो वेरी गुड फ्रेंड्स, और आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हरास। यहाँ पे गलत लिखा हुआ है, ये हरास होना होता है यानी कि डिप्रिसिएशन इसको बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, हरास या डिप्रिसिएशन। क्लियर फ्रेंड्स, चलिए तो फ्रेंड्स ये देखिए अगला क्वेश्चन है कि सकल राष्ट्रीय उत्पाद माइनस मूल्यह्रास बराबर क्या होता है, बताइए। दोस्तों ये आपके सामने एक सूत्र दिया गया हुआ है कि सकल राष्ट्रीय उत्पाद माइनस मूल्यह्रास बराबर क्या। आपके ऑप्शंस हैं प्रति व्यक्ति आय, निबंध निबल राष्ट्रीय उत्पाद, व्यक्तित्व आय या सकल घरेलू उत्पाद। दोस्तों आपको याद रखना है कि सकल राष्ट्रीय उत्पाद बराबर माइनस मूल्यह्रास बराबर होता है निबल राष्ट्रीय उत्पाद, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका option number second. Clear friends? तो मेरे प्यारे दोस्तों अब हम ले चलते हैं आपको वीडियो के अगले क्वेश्चन की तरफ। मेरे प्यारे दोस्तों भाइयों आपका अगला क्वेश्चन है कि भारतीय मुद्रा, ठीक है ना, तो भारतीय मुद्रा रुपया की आधिकारिक विनिमय दर संबंधित है। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो बताइए कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। आपके ऑप्शंस हैं पाउंड स्टर्लिंग से, डॉलर से, एसडीआर से या चुनी हुई विदेशी मुद्राओं के समूह से। तो दोस्तों जो रुपया की आधिकारिक विनिमय दर है ये संबंधित है चुनी हुई विदेशी मुद्राओं के समूह से। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, चुनी हुई विदेशी मुद्राओं के समूह से। ठीक है, option number four is the right answer of this question. चलिए तो अब हम देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो आपका अगला क्वेश्चन है कि भारत में सर्वप्रथम पत्र मुद्रा का चलन कब प्रारंभ हुआ था। तो वेरी गुड क्वेश्चन। तो आपके ऑप्शंस हैं 1942, 1601, 1680 या 1806। तो बताइए दोस्तों कि भारत में सबसे पहले पत्र मुद्रा का चलन कब प्रारंभ हुआ था। तो साथियों इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर फोर, यानी कि वर्ष 1806 में, ठीक है ना, तो 1806 में हुआ था जो है सबसे पहले पत्र मुद्रा का चलन। Option number four is the right answer of this question, वर्ष 1806 ईस्वी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। मेरे प्यारे दोस्तों आपका अगला क्वेश्चन है कि भारत की विदेशी मुद्रा का सर्वाधिक भाग खर्च होता है। तो फ्रेंड्स आपके ऑप्शंस हैं खाद्यान्नों के आयात पर, लौह इस्पात के आधार आयात पर, पेट्रोलियम के आयात पर या तकनीकी ज्ञान के आधार पर। तो बताइए फ्रेंड्स कि भारत की विदेशी मुद्रा का सर्वाधिक भाग किस पर खर्च होता है। तो वेरी गुड फ्रेंड्स, और आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर थ्री, पेट्रोलियम के आयात पर। तो किस पे जो है खर्च होता है, तो पेट्रोलियम के आयात पर। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, पेट्रोलियम के आयात पर। चलिए डियर फ्रेंड्स, आपका अगला क्वेश्चन है कि काली मुद्रा की सबसे मान्य परिभाषा है। दोस्तों इसमें कुछ जो है छोटी-छोटी परिभाषाएं, डेफिनेशंस दी गई हुई हैं और इसमें से आपको बताना है कि काली मुद्रा यानी कि ब्लैक मनी, ठीक है ना, तो इसकी जो सबसे मान्य परिभाषा, सबसे सुटेबल डेफिनेशन कौन सी है। तो वेरी गुड फ्रेंड्स, और आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर 4, यानी कि यह वह आय है जिस पर अपवंचन नहीं हुआ है। तो यही होती है काली मुद्रा, यानी कि जिस पे अपवंचन ना हुआ हो, जिसका विश्लेषण ना हुआ हो, वो कहलाता है black money. Option number 4 is the right answer. चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, आपका अगला क्वेश्चन है कि अवमूल्य शब्द का अर्थ है। बताइए फ्रेंड्स कि अवमूल्य शब्द का क्या अर्थ होता है। आपके ऑप्शंस हैं अन्य मुद्रा की तुलना में स्वदेशी मुद्रा के मूल्य को घटाना, स्वदेशी मुद्रा के मूल्य में बढ़ोतरी करना, विदेशी मुद्रा के बदले में नई मुद्रा जारी करना, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो वेरी गुड फ्रेंड्स, और आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, यानी कि अन्य मुद्रा की तुलना में स्वदेशी मुद्रा के मूल्य को घटाना, ठीक है। तो अन्य मुद्रा की तुलना में स्वदेशी मुद्रा के मूल्य को, ठीक है, घटाना कहते हैं अवमूल्य, ठीक है दोस्तों। अवमूल्य, मुद्रा स्फीति, अपस्फीति, ये सब हमने आपको पढ़ा दिया है। आप एक बार चाहें तो पिछले वीडियोस को फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों प्लीज़ आप लोग वीडियो को फॉलो ज़रूर करें, क्योंकि इससे आपका भी प्रॉफिट है, ठीक है ना। आपका भी प्रॉफिट इसमें है, क्योंकि आपके लिए जितने क्वेश्चंस आपको याद होंगे वो आपके एग्जाम में समझ लीजिए एक रामबाण का काम करेंगे, ठीक है ना। चलिए आपका अगला क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो अवमूल्य से विदेशी बाजार में निर्यात सस्ता हो जाता है, अवमूल्य से घरेलू बाजार में आयात महंगा हो जाता है, उपयुक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर 3, उपयुक्त में से दोनों। देखिए अवमूल्य जब होता है तो विदेशी बाजार में निर्यात सस्ता होता है और घरेलू बाजार में आयात महंगा हो जाता है, ठीक है ना। तो यही होता है अवमूल्य, इसको आप अवमू-, अवमूल्य भी बोल सकते हैं और इसमें आपके दोनों ऑप्शन बिल्कुल सही हैं। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर 3। अगर आपसे कभी पूछ दे कि अवमूल्य की स्थिति में विदेशी बाज़ार के निर्यात में क्या प्रभाव पड़ता है तो वो सस्ता हो जाता है, और घरेलू बाज़ार के आयात में क्या प्रभाव पड़ता है तो वो महंगा हो जाता है, ठीक है, आपको याद रखना है। आपका अगला क्वेश्चन है कि अवमूल्य का उद्देश्य होता है। तो बताइए फ्रेंड्स कि अवमूल्य का उद्देश्य क्या होता है। आपके ऑप्शंस हैं, अब आपको क्लियरली विजिबल हो रहे होंगे, और बताइए फ्रेंड्स कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा।
तो साथियों इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है आपका ऑप्शन नंबर फोर यानी कि निर्यात को प्रोत्साहित करना, तो ये होता है अवमूल्य का उद्देश्य। Option number four is the right answer of this question, निर्यात को प्रोत्साहित करना। ठीक है, चलिए my dear friends, आपका अगला क्वेश्चन है कि भारत में लिग्नाइट कोयले का सर्वाधिक जमाव पाया जाता है। बताइए फ्रेंड्स, झारखंड में, ओडिशा में, जम्मू कश्मीर में या तमिलनाडु में? तो बताइए दोस्तों कि लिग्नाइट कोयले का सबसे ज़्यादा जमाव कहाँ पाया जाता है भारत में? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर फोर यानी कि तमिलनाडु में, तो बिल्कुल सही आंसर है आपका। तो भारत में लिग्नाइट कोयले का सर्वाधिक जमाव पाया जाता है तमिलनाडु में। Option number four is the right answer of this question. Clear friends? चलिए आपका अगला क्वेश्चन है कि भारत में कोयले की सबसे मोटी पटल कहाँ पाई, सॉरी मोटी पटल पाई जाती है। दोस्तों बताइए, आपके ऑप्शंस हैं सिंगरौली, सिंगरैनी, धनबाद या सोहागपुर। तो बताइए दोस्तों कि सबसे मोटी कोयले की पटल कहाँ पाई जाती है। मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर फर्स्ट यानी कि सिंगरौली, तो बिल्कुल सही आंसर है आपका। भारत में कोयले की सबसे मोटी पटल पाई जाती है सिंगरौली में। ठीक है, चलिए तो अब हम ले चलते हैं आपको आगे वीडियो के अगले क्वेश्चन की तरफ। My dear friends, आपका अगला क्वेश्चन है कि देश के व्यावसायिक ऊर्जा खपत में कोयले का योगदान है। बहुत अच्छा क्वेश्चन, आपके ऑप्शंस हैं पचपन प्रतिशत, सड़सठ प्रतिशत, तिहत्तर प्रतिशत या अस्सी प्रतिशत। तो बताइए दोस्तों कि व्यावसायिक ऊर्जा में किसकी बात हुई है? तो बात हुई है व्यावसायिक ऊर्जा की। और अब बताइए कि कोयले का कितना योगदान है। तो फ्रेंड्स जो कोयले की खपत का योगदान है ये है सड़सठ परसेंट यानी कि सड़सठ प्रतिशत। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, sixty seven percent. Clear friends? Next question साथियों, आपका अगला क्वेश्चन है कि भारत में कुल उत्पादित विद्युत में परमाणु शक्ति का भाग है लगभग। तो फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है। और बताइए कि जो है अभी आपने डिस्कस किया है, हम लोगों ने डिस्कस किया है कि कोयले की खपत का कितना योगदान है, और अब आपको बताना है कि जो है परमाणु शक्ति का कितना भाग है। तो फ्रेंड्स ये है दो प्रतिशत। कितना? Two percent. इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं इसको मानता हूँ क्योंकि इसमें जो है प्रतिशत की मात्रा कम दी गई हुई है, तो शायद इस टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछ ले, याद रखिएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट।
डियर फ्रेंड्स, आपका अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कोयला क्षेत्रों में किसका कोयला भंडार सर्वाधिक है? फ्रेंड्स, झारिया, रानीगंज, कोरबा या सिंगरौली। तो बताइए फ्रेंड्स कि इनमें से किन जो है क्षेत्र में से, इन क्षेत्रों में से किसमें जो है सबसे ज़्यादा कोयला भंडार के क्षेत्र हैं? तो साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर फर्स्ट यानी कि झारिया। तो कहाँ है? झारिया। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, अगला बहुत अच्छा क्वेश्चन आपके सामने है, इसको ध्यान से देखेंगे आप लोग। प्रश्न है कि ग्रामीण विद्युतीकरण, ठीक है, ग्रामीण विद्युतीकरण निगम की स्थापना कब हुई थी? बताइए फ्रेंड्स कि ग्रामीण विद्युतीकरण निगम की स्थापना कब हुई? आपके ऑप्शंस आपके सामने हैं, फटाफट से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर। वेरी गुड दोस्तों, और इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर फर्स्ट यानी कि वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर यानी कि 1969, ठीक है, तो ग्रामीण विद्युतीकरण निगम की स्थापना हुई थी वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number first. Clear friends? चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, आपका अगला क्वेश्चन है कि भारत में लिग्नाइट का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? दोस्तों, केरल, तमिलनाडु, राजस्थान या गुजरात। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को अगर आप लोग जो है स्टार्टिंग से जुड़े हैं हमारे इस वीडियो में तो आपको पहले इसका आंसर मिल गया था। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर दो यानी कि तमिलनाडु, तो बिल्कुल सही आंसर है आपका। तो तमिलनाडु है लिग्नाइट का सबसे बड़ा उत्पादक देश। ठीक है, option number second is the right answer of this question. Clear friends? चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, आपका अगला प्रश्न है कि निवेश की दृष्टि से भारतीय अर्थव्यवस्था का निम्नलिखित में से सबसे बड़ा उद्योग कौन सा है? तो बहुत अच्छा क्वेश्चन दोस्तों, चाय, सीमेंट, लौह इस्पात और पटसन। तो इनमें से बताइए कि निवेश की दृष्टि से यानी कि इन्वेस्टमेंट के दृष्टिकोण से जो है भारतीय अर्थव्यवस्था का सबसे बड़ा उद्योग कौन सा है? तो वेरी गुड फ्रेंड्स, और आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर थ्री यानी कि लौह इस्पात। ठीक है, तो दोस्तों निवेश की दृष्टि से भारतीय अर्थव्यवस्था का जो सबसे बड़ा उद्योग है ये है लौह इस्पात। Option number third is the right answer of this question. चलिए दोस्तों, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको कई बार पूछा गया एग्जाम में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपका प्रश्न है कि राउरकेला इस्पात संयंत्र की स्थापना हुई थी तो किसके सहयोग से, ठीक है ना, किसके सपोर्ट से राउरकेला इस्पात संयंत्र की स्थापना हुई थी? आपके ऑप्शंस हैं यूनाइटेड किंगडम के सहयोग से, रूस के सहयोग से, यूएसए के सहयोग से या जर्मनी के सहयोग से।
तो वेरी गुड फ्रेंड्स, और आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर 4 यानी कि जर्मनी के सहयोग से <clears throat> सॉरी, तो दोस्तों जर्मनी के सहयोग से राउरकेला इस्पात संयंत्र की स्थापना हुई थी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4। क्लियर फ्रेंड्स, चलिए मेरे प्यारे दोस्तों आपका अगला क्वेश्चन है कि बोकारो स्टील प्लांट किस देश के सहयोग से स्थापित किया गया है। दोस्तों बहुत अच्छे क्वेश्चन से, देखिए आप लोग बस ध्यान से मन लगा के पढ़िए। तो बताइए फ्रेंड्स कि बोकारो स्टील प्लांट किस देश के सहयोग से स्थापित किया गया है? रूस, फ्रांस, ग्रेट ब्रिटेन या संयुक्त राज्य अमेरिका। तो साथियों इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर फर्स्ट यानी कि रूस, तो बिल्कुल सही आंसर है आपका। तो बोकारो स्टील प्लांट जो है ये रूस की सहायता से स्थापित किया गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट रूस। डियर फ्रेंड्स आपका अगला क्वेश्चन है कि दुर्गापुर इस्पात संयंत्र किसके सहयोग से स्थापित किया गया। तो फ्रेंड्स आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो यार प्लीज़ एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बहुत मेहनत से हम आपके लिए क्वेश्चन ढूंढते हैं, टाइप करवाते हैं, आपके लिए लाते हैं, एक्सप्लेन करते हैं। तो भाई इसके लिए एक लाइक और एक शेयर तो बनता है ना। तो प्लीज़ फ्रेंड्स, और अगर आप इसके अलावा अगर आपके पास हमको समय देना चाहें आप, तो आप हमारे वीडियो के लास्ट में एक प्यारा सा कमेंट कर दिया करिए, ठीक है। तो आपके कमेंट पढ़ के हमें बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि आपके कमेंट जो होते हैं तो और बेहतर तरीके से क्लास जो है कराने में हमारी हेल्प करते हैं। तो प्लीज़ फ्रेंड्स इतना सपोर्ट किया करिए। तो आपका अगला क्वेश्चन है कि दुर्गापुर इस्पात संयंत्र किसके सहयोग से स्थापित किया गया, बताइए। तो साथियों ये स्थापित किया गया था ग्रेट ब्रिटेन की सहायता से। किसके? Great Britain. Option number third is the right answer of this question. Clear friends, चलिए मेरे प्यारे दोस्तों आपका अगला प्रश्न है कि steel authority of India limited यानी कि सेल, ये इसका फुल फॉर्म भी इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है। तो steel authority of India limited, तो इसकी स्थापना बताइए कब हुई। मेरे प्यारे दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर 3 यानी कि वर्ष 1974 में, तो 1974 में सेल की स्थापना हुई थी, ठीक है, याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। मेरे प्यारे दोस्तों आपका अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी एजेंसी सर्वाधिक क्षेत्र के संयंत्र के लिए इस्पात का विक्रय करती है? आपके ऑप्शंस हैं H N C C, H A I L, SAIL या टाटा स्टील। तो कौन सी ऐसी कंपनी है जो कि जो है सार्वजनिक सॉरी सार्वजनिक क्षेत्र के लिए स्टील का सबसे ज़्यादा जो है विक्रय करती है?
तो फ्रेंड्स ये है सेल, ठीक है ना, इसका फुल फॉर्म और इसकी स्थापना डिस्कस कर चुके हैं। तो ये तीन क्वेश्चन आपके इस जो है टॉपिक से कंप्लीट हो गए हैं और सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, आपका अगला प्रश्न है कि भारत में हरित क्रांति के जनक कौन थे? मेरे प्यारे भाइयों, बताइए कि भारत में हरित क्रांति के जनक कौन थे? Prakash Singh Carey, A P J Abdul Kalam, M S Swaminathan या इनमें से कोई नहीं। तो साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर थ्री यानी कि एम एस स्वामीनाथन, तो बिल्कुल सही आंसर है आपका। तो भारत में हरित क्रांति के जनक कौन थे? तो एम एस स्वामीनाथन, ठीक है, option number third is the right answer of this question. Clear friends? चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, आपका अगला प्रश्न है कि हरित क्रांति शब्द के प्रतिपादक हैं। दोस्तों इसमें बात हुई हरित क्रांति शब्द के प्रतिपादक कौन है, ठीक है, ध्यान से बताइएगा। Norman Borlaug, William Gaud, Verghese Kurien या एम एस स्वामीनाथन। तो काफ़ी यूनिक से, काफ़ी जो है मैचिंग ऑप्शंस हैं, गलत मत कीजिएगा। बताइए फ्रेंड्स कि क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का राइट आंसर क्या होगा। आपके ऑप्शंस यहाँ से शुरू हैं। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर सेकंड यानी कि विलियम गॉड, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। तो हरित क्रांति शब्द के प्रतिपादक कौन है? तो ये हैं William Gaud. Option number second is the right answer of this question. Clear friends? चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, आपका अगला प्रश्न है कि गहन कृषि जिला कार्यक्रम, ठीक है ना, यानी कि आई ए डी पी, तो ये जो आई ए डी पी प्रोग्राम है ये कब प्रारंभ किया गया था? आपके ऑप्शंस हैं वर्ष 1960 से वर्ष 1961 ईस्वी, 1964 से 1965 ईस्वी, उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी से उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी या 1970 से 1971 ईस्वी। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर फर्स्ट यानी कि वर्ष 1960 से वर्ष 1961 ईस्वी में, तो यहीं पे जो है आई ए डी पी का प्रोग्राम जो है ये शुरू किया गया था। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट 1960 से 1961 ईस्वी। क्लियर फ्रेंड्स? चलिए दोस्तों, अभी बात हुई थी जो है जिले से संबंधित, और अब आपको बताना है मेरे प्यारे दोस्तों कि जो है गहन कृषि क्षेत्रीय कार्यक्रम, देखो अभी दोस्तों बात की थी जिला स्तर की और अब बात हुई क्षेत्र स्तर की, ठीक है ना, तो इनमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है, यानी कि गहन कृषि क्षेत्रीय कार्यक्रम आई ए ए पी कब प्रारंभ हुआ था। आपके ऑप्शन हैं आपके सामने, बताइए दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड्स ये होता वर्ष उन्नीस सौ चौंसठ से पैंसठ ईस्वी, ठीक है ना, कंफ्यूज ना होना। Option number second is the right answer of this question. Dear friends, आपका अगला क्वेश्चन है कि भारत में हरित क्रांति की शुरुआत हुई, तो बताइए फ्रेंड्स कि भारत में हरित क्रांति की शुरुआत कब हुई। आपके ऑप्शंस आपके सामने हैं, बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं, और बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा।
तो वेरी गुड फ्रेंड्स, और इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है आपका ऑप्शन नंबर थ्री, यानी कि वर्ष उन्नीस सौ छाछठ से उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में। तो भारत में हरित क्रांति की शुरुआत हुई थी वर्ष उन्नीस सौ छाछठ ईस्वी से उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी के मध्य में। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। ठीक है दोस्तों, चलिए मेरे प्यारे दोस्तों भाइयों, आपका अगला क्वेश्चन है कि ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम कब प्रारंभ हुआ था। वेरी गुड क्वेश्चन साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर सेकंड, ठीक है, तो ये शुरू हुआ था वर्ष उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में। तो ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम कब शुरू हुआ? तो वर्ष उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में। Option number second is the right answer of this question. चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, आपका अगला क्वेश्चन है कि देश में दुग्ध उत्पादन में वृद्धि लाने के उद्देश्य यानी कि सघन पशु विकास कार्यक्रम आईसीडीपी कब चलाया गया? तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, यानी कि वर्ष उन्नीस सौ चौंसठ से पैंसठ ईस्वी में। तो आईसीडीपी कब जो है चलाया गया था? तो वर्ष उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में। दोस्तों आईसीडीपी और जो है हरित क्रांति और भी जो दोस्तों टॉपिक हैं ये सभी हमने आपके कवर कर लिए हुए हैं, तो सारे इंपॉर्टेंट हैं, आप याद रखेंगे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number first. Dear friends, आपका अगला क्वेश्चन है कि राज्यों में सड़क लंबाई सॉरी सड़क मार्ग की लंबाई में प्रथम स्थान किसका है? तो इसको आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे, क्योंकि दोस्तों ये आपका पहला क्वेश्चन है। तो हमारे स्टेट्स में, ठीक है ना, अपने इंडिया के स्टेट्स में किस राज्य में सबसे ज़्यादा सड़कें, लंबी सड़कें हैं, ठीक है। चलिए डियर फ्रेंड्स, आपका अगला प्रश्न है कि पिछले चार दशकों में माल परिवहन में, ठीक है ना, माल परिवहन में सड़क परिवहन का हिस्सा क्या हुआ है? घटा है, बढ़ा है, स्थिर बना हुआ है या कभी गढ़ा सॉरी कभी बढ़ा तथा कभी कम हुआ है? तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, यानी कि घटा है। तो इसमें क्या प्रभाव पड़ा है? तो ये जो है घटा है। Option number first is the right answer of this question. Clear friends? चलिए साथियों, आपका अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना के तहत प्रस्तावित स्वर्णिम चतुर्भुज के सामने कौन सा शहर नहीं है? बताइए फ्रेंड्स। तो अगर फ्रेंड्स मेरे पास इसका मैप होता तो मैं इसको आपको अच्छे से समझा देता। इसमें कुछ चतुर्भुज टाइप का मतलब मैप में है, तो उसमें से अगर प्रैक्टिकली बता पाता तो जो है मैं आपको अच्छे से समझा देता। तो फ्रेंड्स इसीलिए बोलता हूँ प्लीज़ आप लोग सपोर्ट कीजिए ताकि हम और बेहतर चीज़ें आपके साथ में ला सकें, ठीक है। तो फ्रेंड्स फिलहाल के लिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप याद कर लीजिए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट लखनऊ। तो ये जो है स्वर्णिम चतुर्भुज, ठीक है ना, चतुर्भुज की बात होती है, त्रिभुज अलग होता है, ठीक है ना, तो इसमें जो है लखनऊ नहीं आता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट लखनऊ।
दोस्तों आपका अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा नगर स्वर्णिम चतुर्भुज पर नहीं है? सेम क्वेश्चन है, ठीक है ना, सेम क्वेश्चन तो है लेकिन इसके ऑप्शंस चेंज हैं। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें आपके क्वेश्चन नंबर 43 के राइट आंसर की, तो इसमें जो है आपका अहमदाबाद हो जाएगा, ठीक है ना, Ahmedabad. Option number third is the right answer of this question. Clear friends? चलिए डियर फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन डियर फ्रेंड्स ये क्वेश्चन का राइट आंसर आप हमको बताएंगे कमेंट बॉक्स में, ठीक है फ्रेंड्स। तो दोस्तों आप हमको कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग यानी कि नेशनल हाईवे कौन सा है। और एक चीज़ दोस्तों हम आपको बता दें कि जो है कुल यातायात जो होता है परिवहन के द्वारा, ठीक है ना, तो ये होता है 44%। इंपॉर्टेंट है, कल मैंने आपके साथ में डिस्कस किया था, आप रिवाइज कर लीजिए इसको। चलिए साथियों आपका अगला प्रश्न है कि उत्तर दक्षिण गलियारा परियोजना किन्हें आपस में जोड़ती है? वेरी गुड क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स ये ऑप्शन हैं और बताइए कि उत्तर दक्षिण गलियारा परियोजना किनको आपस में जोड़ती है, कनेक्ट करती है? तो फ्रेंड्स ये करती है श्रीनगर को कन्याकुमारी से। दोस्तों अगर आपसे कभी पूछते हैं कि श्रीनगर को कन्याकुमारी से कौन जोड़ता है, तो जो है उत्तर दक्षिण गलियारा परियोजना, ठीक है दोस्तों, option number third is the right answer. Dear friends आपका अगला क्वेश्चन है कि स्वर्णिम चतुर्भुज का पूर्वी पश्चिम ग्वालियर निम्नलिखित में से किस केंद्रों को जोड़ती है, बताइए। तो फ्रेंड्स अभी हमने बात की थी जो है उत्तर दक्षिण की, ठीक है ना, और अगर हम बात करें इस क्वेश्चन के राइट आंसर की, तो इसमें हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट यानी कि सिलचर एवं पोरबंदर को। तो ये किसको जोड़ती है? तो सिलचर एवं पोरबंदर को। दोनों ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रेंड्स, याद रखिएगा। Option number first is the right answer. मेरे प्यारे दोस्तों आपका अगला प्रश्न है कि भारत सरकार के कुल कर आय में सर्वाधिक योगदान होता है, तो किसका होता है? आय कर का, प्रशुल्क का, केंद्रीय आबकारी कर का या संपत्ति कर का? तो फ्रेंड्स जो ये जो सबसे ज़्यादा योगदान होता है ये होता है केंद्रीय आबकारी कर का। Option number third is the right answer of this question, केंद्रीय आबकारी कर। क्लियर फ्रेंड्स? चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है और अगला प्रश्न है कि संघीय बजट को अधिकतम आय प्राप्त होती है। तो संघीय बजट को अधिकतम आय किससे प्राप्त होती है? आय कर से, कस्टम ड्यूटी से, एक्साइज ड्यूटी से या कॉरपोरेट कर से? साथियों इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर थ्री यानी कि एक्साइज ड्यूटी से। तो किससे प्राप्त होती है? तो ये प्राप्त होती है एक्साइज ड्यूटी से। दोस्तों आपका अगला और सेकंड लास्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्रोत संघ सरकार का स्रोत नहीं है? यहाँ पे थोड़ा क्वेश्चन में मिसप्रिंट हुआ है, यहाँ पे ऐसा क्वेश्चन है ये दोस्तों, मैं बताता हूँ आपको कि निम्नलिखित में से कौन सा स्रोत संघ सरकार के आय का स्रोत नहीं है, ठीक है ना, बताइए।
तो फ्रेंड्स ये है उत्पाद शुल्क। ये किसका शुल्क, सॉरी किसका स्रोत नहीं है आय का? तो ये संघ संघ सरकार का नहीं है और क्या नहीं है तो उत्पाद शुल्क। Option number first is the right answer of this question. Dear friends, आपका अगला और अंतिम क्वेश्चन है कि राजकोषीय घाटे और बजट घाटे का अंतर किसके बराबर होता है? बताइए फ्रेंड्स कि राजकोषीय घाटे और बजट घाटे का अंतर किसके बराबर होता है? तो फ्रेंड्स देखिए, इसी टाइप के क्वेश्चन मैंने अभी आपको वीडियो के मिड में बताए थे, क्वेश्चन पूछता है तो ऐसे भी आपको प्रिपेयर रहना है। और अगर हम बात करें इस क्वेश्चन के राइट आंसर की, तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर सेकंड आंसर सही हो जाएगा, ऑप्शन सही हो जाएगा राजस्व घाटा। तो राजकोषीय घाटा और बजट घाटे का अंतर किसके बराबर होता है? तो राजस्व घाटे के। Option number second is the right answer. अगर कभी आपसे पूछ ले कि राजकोषीय घाटे और बजट घाटे के बीच के अंतर को क्या कहते हैं, तो राजकोषीय घाटा कहते हैं। सेम आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सेकंड इसमें आपका सही है। क्लियर फ्रेंड्स? साथियों आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। तो मैं शिवम कुमार मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, सेफ रहिए, टेक केयर फ्रेंड्स।